हलो एव्रिवान, वेल्कम टू रूचिस कुग बुक, आज मैं बनाने वाले हूँ टेमरिंड राइस टेमरिंड राइस बहुत ही चटपटे, स्पाइसी और मज़ेदार होते हैं खाने में आप इन्हें लेफ्ट ओवर राइस के साथ भी बना सकते हो तो चलिए देखते हैं कैसे बनेंगे टेमरिंड राइस टेमरिंड राइस बनाने के लिए मैंने यहां पर वन बोल राइस का लिया है इसे हम एक पतीले में डालेंगे और डालने के बाद इसे तीन से चार बार साफ़ पाने के साथ धोलेंगे चावलों को मैंने अच्छे से तीन से चार बार धो लिया है अब मैं इन्हें आदे गंटे के लिए भीगोने के लिए रख दूँगी आदा गंटा हो चुका है अब हम गैस ओन करके चावलों को पकने के लिए रख देंगे जब चावल पक जाएंगे तो हम एक्स्ट्रा वाटर जो है वो ड्रेन कर देंगे अब चलते हैं नेक्स टेप की तरफ गैस ओन करके मैंने यहाँ पर पैन रख दिया है इसमें आड़ करूंगे टू टेबल स्पून ओयल ओयल डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे पीनट और पीनट्स को अच्छे से रोस कर लेंगे साथ में मैं इसमें आड़ कर रही हूं तू टेबल स्पून कैश्यूस और इनको भी पीनट्स के साथ रोस कर लेंगे पीनट्स और कैश्यूस रोस्ट हो चुके हैं अब हम इनको प्लेट पर निकाल लेंगे अब हम इस बचे हुए ओयल में डालेंगे वन टेबल स्पून मस्टर्ड इसको अच्छे से चटकने देंगे 10-15 कड़ी लीव्स इनको अच्छे से चटकने देंगे साथ मैं आड़ करूंगी वन टेबल स्पून उड़त की दाल वन टेबल स्पून चना दाल एक ग्रीन चिली जिसको मैंने अच्छे से स्लिट कर लिया था वो आड़ करूंगी और इसे थोड़ा सा सौटे कर लेंगे अब हम इसमें आड़ करेंगे थोड़ा सा हीं साथ मैं आड़ करेंगे थोड़े से मेथी दाना अब मैं इसमें आड़ करूंगी 1-4 टेबल स्पून रेड चिली पाउडर साथ मैं आड़ करूंगी 1-4 टेबल स्पून हल्दी का पाउडर मिर्च यहां आप अपने टेस्ट के कॉर्डिंग कमिया जादा कर सकते हो अब हम इसमें डालेंगे स्वादा नुसार नमक और इसे अच्छे से सौटे कर लेंगे हमारी चना दाल और उड़त की दाल भी अच्छे से रोस्ट हो चुकी है अब हम इसमें डालेंगे इमली का पल्प मैंने यहां पर half cup इमली का पल्प एड़ किया है और इस इमली के पल्प को चलाते हुए एक बोईल आने देंगे मैंने 50 ग्राम इमली को गरम पानी में भीगो कर रख लिया था और उसका पल्प निकाल लिया था वो मैंने यहाँ पर एड़ किया है अब हम इसमें डालेंगे दो बड़े चमट जैगरी पाउडर आप जैगरी पाउडर की जगा चीनी या गुर को भी आड़ कर सकते हो जैगरी पाउडर यहाँ इमली के खटेपन को बैलेंस करने के लिए हमने आड़ किया है मसाले से काफी हद तक मौईस्चर सूप चुका है हमारा जो है इमली के चावलों का मसाला रेड़ी हो चुका है अब हम इसमें एड़ कर देंगे रोस्ट किये हुए पीनट्स और कैश्यूस थोड़ा सा इसे मिक्स कर लेंगे चावल यहाँ बनकर रेड़ी हो चुके हैं अब हम इनको आड़ करेंगे टेमरिंट मसाले में और अच्छे से मिक्स कर लेंगे आप बचे हुए चावलों से भी टेमरिंट राइस बना सकते हो टेमरिंट राइस जिसे हम इमली के चावल भी बोलते हैं वो हमारे यहाँ बनकर रेड़ी हो चुके हैं हम इसे धन्यापति से गार्णिश कर लेंगे इफ यू लाइक माई रेसिपी प्लीस सब्सक्राइब तो माई चैनल हापी इटिंग